हेलो फ्रेंड्स, मैं राहुल और आप देख रहे हैं Help Guru Channel. दोस्तों आज मैं आपको कोई भी नॉर्मल Earphone को Bluetooth earphone में बनाना सिखाऊंगा, तो आपको video पूरा कंप्लीट देखिएगा तब आपको ये समझ में आएगा। चलिए video देखते हैं।
तो फ्रेंड्स ये मेरे पास Earphone है जो नॉर्मल Earphone है, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो गाइस मैं आपको इसी इसी Earphone से Bluetooth earphone बनाना सिखाऊंगा, तो आपको video पूरा कंप्लीट देखना होगा। तो गाइस ये काफ़ी हाई क्वालिटी का है, आप कोई भी Earphone का यूज कर सकते हो जिसमें ये स्विच नहीं होती है, माइक नहीं होती, वो भी आप यूज कर सकते हो। इसका जो सिर्फ speaker वाला पार्ट है उसे हमें सिर्फ निकाल लेना है खोल के। तो फ्रेंड्स अब हमें यहाँ पर एक सर्किट की जरूरत पड़ेगी। ये Bluetooth earphone की सर्किट है जो आप सब जानते हो, Bluetooth earphone उसका किट है ये। गाइस आप सोचोगे कि मैं इसे यूज क्यों क्यों कर रहा हूँ, तो फ्रेंड्स आप सब काफ़ी जानते ही होंगे कि बिना Bluetooth किट के कोई भी सामान को Bluetooth बनाया नहीं जा सकता है। इसके लिए किट आपको ज़रूरत पड़ेगी, चाहे वो बड़ा हो या छोटा सामान हो, आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अब हमें यहाँ पर एक मोबाइल की बैटरी ले लेनी है, क्योंकि जो ये किट है यह 3.7 वोल्ट से ही चलता है। अब हमें यहाँ पर चार्जिंग के लिए मैं यहाँ पर केबल ले ले रहा हूँ। ये चार्जर केबल है, आप इसे यूएसबी केबल भी बोल सकते हो। अब हमें सबसे पहले ये करना होगा, इसका जो केप है इसे हमें यहाँ पे खोल लेना होगा। आपको इसकी वायरिंग जो है वो ध्यान से खोलना होगा, क्योंकि जो speaker की वायर होती है पॉजिटिव और नेगेटिव, उसे आपको ध्यान में रखना होगा, वरना ये Earphone है वो शॉर्ट कर जाएगी और ये खराब हो सकती है। तो आप, आप सब यहाँ पर देख सकते हो हमने इसे खोल लिया। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर माइक भी लगा हुआ है, स्विच भी है और पीछे में भी प्रेस स्विच लगा हुआ है। गाइस ये मैंने आपको पहले ही बताया कि ये हाई क्वालिटी का Earphone है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये हमें चार वायर यहाँ पर जो लगे हुए हैं, सोल्डर किए हुए हैं, इसे हमें यहाँ पर निकाल लेना है। आपको सावधानी से निकालना होगा। तो फ्रेंड्स हमने अभी इसे भी निकाल लिया है। ये देखिए जो ये ग्रीन वाला वायर है ये हमारा नेगेटिव पॉइंट है, तो ये दोनों पॉइंट को हमें एक साथ मिला देना है। जो ये ऑरेंज कलर का है ये हमारा दोनों पॉजिटिव रहेगा, तो आप सिंपली इसे एक साथ मिला करके सोल्डर करना है। तो मैं आपको बताऊंगा कि इसे सोल्डर कहाँ पर कर लेना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो किट में यहाँ पर हमें speaker का वायर दिया हुआ है, यहाँ पर एल प्लस लिखा हुआ है, एल नेगेटिव लिखा हुआ है। तो हमें जहाँ पर ये एल प्लस लिखा हुआ है वहाँ पर हमें ऑरेंज वाला वायर लगा देना है और ग्रीन वाला वायर एल माइनस में। कुछ इस तरीके से आपको भी यहाँ पर सोल्डर कर लेना होगा। अब हमें बैटरी को भी कनेक्ट करना है, तो बैटरी के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो स्विच जहाँ पर हमारी लगी हुई है वहाँ पर इसका कनेक्शन दिया हुआ है। राइट साइड में हमारा पॉजिटिव लगेगा, नेगेटिव पॉइंट हमारा लेफ्ट साइड में लगेगा। तो फटाफट मैं इसे भी सोल्डर कर लेता हूँ। आपको video को ध्यान से देखना है तभी आपको समझ में आएगा, तो आप लोग ध्यान से समझिएगा। और आप अगर साथ में अगर बनाते हो तो video को आप पुश करके एक एक स्टेप से आप उसे देखिए, उसके बाद आप भी इसे सोल्डर कीजिए तो अच्छी तरह से ये बन जाएगा। तो यह हमारा यहाँ तक का सर्किट कंप्लीट हो गया है। तो अब हमें इसे चार्जिंग का जो पॉइंट है उसे भी हमें लगाना होगा। तो गाइस ये जो सर्किट है इसमें पहले से डायोड लगा हुआ रहता है, तो सिंपली आप डायरेक्ट इसे केबल को लगा दोगे तो ये चार्ज होने लगेगा, ये बैटरी खराब नहीं होगा इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने इसका पॉजिटिव और नेगेटिव वायर भी जोड़ दिया है। तो सबसे पहले मैं आपको इसे चार्जर से चेक करके दिखा देता हूँ कि ये चार्ज होती भी है या नहीं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो, ये मेरे पास एक एडाप्टर है पाँच वोल्ट का, ये देखिए ये ओप्पो का है। तो फ्रेंड्स मैं इसी का यूज कर रहा हूँ, आपके पास जो भी चार्जर होगा आप सिंपली उससे भी चार्ज कर सकते हो। तो मैं सबसे पहले अब इसे लगा करके आपको इसे टेस्ट करके दिखा देता हूँ चार्जर को। गाइस ये हमारे पास एक स्टेबलाइजर है, ये ये सभी तरह की बैटरीज को आसानी से चार्ज कर सकता है। चार वोल्ट की, बारह वोल्ट की, जितनी भी चाहे उतनी वोल्ट की आप चार्ज कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये मेरे पास जैसे हमने इसे स्विच को ऑन किया, यहाँ पर लाइट जलने लगा, रेड कलर का एलईडी यहाँ पर आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स ये चार्जिंग का पॉइंट अच्छा से काम कर रहा है। अब हमें इसे चेक करना है, मैं आपको इसे टेस्ट करके भी दिखा दूंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो, ये जो यहाँ पर वाइट कलर से एक स्विच लगा हुआ है, ये प्रेस स्विच है। इसे जब हम पुश करेंगे तभी ये स्टार्ट होगा। तो मैं आपको इसे चला करके भी दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, जैसे हमने यहाँ पर इसे स्टार्ट किया, यहाँ की जो एलईडी है रेड और ब्लू कलर की, ये इंडिकेट करने लगी है कि ये स्टार्ट हो गया है। तो इसे हमें Bluetooth मोबाइल से कनेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ पर मोबाइल से पहले से कनेक्ट करके रख लिया था। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर अब मैं यहाँ पर कोई भी सॉन्ग को ले लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको इसे टेस्ट करके दिखाता हूँ।
तो फ्रेंड्स अब मैं आपको सॉन्ग को प्ले करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप सुन सकते हो, ये देखिए इसका जो वॉल्यूम है वो काफ़ी हाई है, आप यहाँ पर सुन सकते हो। गाइस मैं आपको पूरा सॉन्ग नहीं सुना सकता, क्योंकि अगर मैं पूरा सॉन्ग सुनाऊंगा तो यूट्यूब हमें कॉपीराइट दे सकता है।
तो फ्रेंड्स इसे बनाना काफी इजी है, आप इसे आसानी से घर पे ही बना लोगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबा दीजिएगा, और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा। तो मैं मिलूंगा इसके नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए Jai Hind.